हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सौरभ में। बात करने वाले हैं अपना एक और वुमेन्स का जो मैच यहाँ से रहने वाला है, Sri Lanka women versus Afghanistan women का। बात करेंगे इसके बारे में। बाकी आज तुम्हारा भाई बड़ा खुश है, सुबह से जब से मैच देखा है ना, ऐसे मैं बोलूँगा कि अफगानिस्तान वाले तो है ही खुश, इंडियंस वाले मन ही मन ऐसे मुस्कुराते घूम रहे हैं, मज़ा आ रहा है आज का दिन जिसने सुबह का मैच देख लिया। आगे मैं बड़ा खुश, मज़ा आ गया मैं बोलूँगा एकदम मैच देख के, और हंसी भी आई गुलबदीन को देख के। <laughs> दोनों चीज़ें हो गई आज के लिए। चलो वो ठीक है, आज का दिन तो बढ़िया गया। अब ज़रा मैच और बढ़िया कर लेते हैं जो कि कल सुबह, ठीक है, क्योंकि मैं वीडियो पहले दिन बना रहा हूँ, आप में भी कुछ रात को देख रहे होंगे, कुछ सुबह देख रहे होंगे, तुम समझ चलो। तो वैसे आज का मैच है, अफगा-, अफगानिस्तान निकल रहा है देखो मुँह से, West Indies versus Sri Lanka women के बीच में। पहला जो था भाई वो सरप्राइजिंगली श्रीलंका वुमेन ने बढ़िया तरीके से जीत लिया, क्योंकि जनरली वो वेस्ट इंडीज़ के सामने जीतते नहीं है ज़्यादा, क्योंकि इनका टी ट्वेंटी रिकॉर्ड ना एकदम वन साइडेड है अफगान, वेस्ट इंडीज़ की साइड। ये आज मुँह पे लग रहा है अफगानिस्तान ही टिक गया है, अफगानिस्तान इंडिया बस ऑस्ट्रेलिया यही है। चलो यही वापस आ जाते हैं इसी पर। तो ये मैच है, अब क्या इसके रिलेटेड प्रेडिक्शंस है, क्या आज के लिए टीम बनती है। पिछला मैच भी काफ़ी ठीक ठाक मैं बोलूँगा गया था, दूसरा आप देखते हैं आज के लिए मैं बताऊंगा, अच्छा ही जाएगा, दिक्कत ना लो, ठीक है। और क्या प्रेडिक्शन है ज़रा बात कर ले तो, बट उससे पहले वीडियो पसंद आए लाइक का बटन ज़रा जल्दी उस पर कुछ भी करो अब तुम, ठीक है, लाइक कर दो बट, और चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से वो भी कर लो जो भी नए हैं, क्योंकि आगे भाई ज़बरदस्त टी ट्वेंटी लीग्स ना स्टार्ट होने वाली है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के तो तीन मैच बचे हैं बस, अब दो सेमीफाइनल एक फाइनल, और आगे टी ट्वेंटी लीग्स है, द हंड्रेड है, एल पी एल है, एम एल सी है, और टी एन पी एल अपना फेवरेट, ठीक है। तो बहुत सारा मज़ा आने वाला, तो सब्सक्राइब करके रखो अगर जीतना है तो। बाकी देखो चलते हैं ज़रा इस मैच के ऊपर। दस बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन। हम्बनतोटा में होगा मुकाबला, Mahinda Rajapaksa international cricket stadium है वो, एंड जहाँ पर मैच खेला जाएगा। वैसे अभी तक यहाँ पर ना वुमेन्स टी ट्वेंटी का एक ही मैच हुआ है, हथियार कहाँ गया हमारा, तो एक ही मैच हुआ है जो कि जीत लिया बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। मतलब पिछला मैच जो था वो जीता श्रीलंकन टीम ने चेज करते वक्त। स्कोर बना एक सौ तीस के आसपास, तो उतनी ज़्यादा मैं बोलूँगा कि आसान पिच यहाँ पर ये बैटिंग के लिए रहने नहीं वाली है। स्पिनर्स यहाँ पर कमाल करते हैं। पिछले मैच में मात्र तीन विकेट थे जो पेसर्स निकाले और ग्यारह विकेट थे जो स्पिनर के नाम रहे थे, ठीक है। ये तो हो गई पिच की बात। अब आते हैं ज़रा Playing11 वेस्ट इंडीज़ की तरफ से। तो भाई क्या Playing11 की तरफ से देखने को मिली थी, तो यहाँ से था स्टेफनी टेलर को पिछले मैच में ओपनिंग कराया गया। ये थोड़ा सरप्राइजिंग मूव रहा क्योंकि पहले बैटिंग कर रही थी तीन चार नंबर पर, बट फिलहाल के लिए चलो उनको ओपन कराया गया। हेली मैथ्यूज है, एंड जैसा आपको बोल रहा था स्टेफनी टेलर ने बॉलिंग नहीं कराई, ठीक है, ग्यारह रन ही बनाए थे। बॉलिंग आठ बॉलर ने बॉलिंग की है इनके, वेस्ट इंडीज़ वालों के आठ बॉलर ने, और पहले जो एकदम रेगुलर ऑलराउंडर होती थी स्टेफनी टेलर, उनसे बॉलिंग नहीं करेगा तो आप समझ जाओ बॉलिंग करने के स्टेफनी टेलर के चांसेस बहुत कम रहने वाले, तो इनको सिर्फ एज अ बैटर ही रखना टीम में। उसके बाद में हेली मैथ्यूज है, एज यूजुअल हेली मैथ्यूज की तरफ से परफॉर्मेंस आया, तीस रन एक विकेट देखने को मिला। एंड आज के लिए ऑब्वियसली एक सीवीसी चॉइस अपने लिए रहने वाली है। कियाना जोसेफ को बैटिंग में थोड़ा ऊपर भेजा गया है, तो एक तरीके से बॉलिंग ऑलराउंडर समझ लो, बट बीस रन बनाए थे और इनको भी सिर्फ एक ही मिला था। उससे पहले अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे ग्यारह रन एक विकेट है, दो रन सॉरी दो विकेट है, zero run zero wicket, सात रन जीरो विकेट, फिर एक चौंतीस रन एक विकेट देखने को। डिसेंट परफॉर्मेंस बढ़िया है एकदम।
और अगर एक से ज़्यादा ओवर मिल जाता है चांस है कि आपको विकेट भी निकाल के दे सकती है। स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स वैसे डालती है, स्पिनर को यहाँ पर एक मदद जरूर रहती है इस पिच पर। तो कियाना जोसेफ एक थोड़ी डिफरेंशियल पिक मैं मानता हूँ आज के लिए हो सकती है आपके लिए। शमीला कैम्पबेल है, अब विकेट कीपर में आपके पास में ना और चॉइस है नहीं। रशाडा विलियम जो ओपन करने वाले थे उनको खिलाई नहीं इन्होंने, तो अब सेकंड चॉइस अपने हाथ में कैम्पबेल ही बचती है, तो अब उनको आज के लिए ले सकते हो कैम्पबेल को कहीं ना कहीं। आ, बाकी फॉर्म इतना अच्छा नहीं चल रहा है पिछले तीन मैच से, उससे पहले डेफिनेटली भाई इनकी तरफ से रन थे, थोड़ा स्लो खेलती है बट कैम्पबेल उतनी कुछ हिटिंग वगैरह इनकी तरफ से देखने को नहीं मिलती है। शेडिन नेशन है, आ, लास्ट मैच में बनाए आठ, रिसेंट की अगर बात करें तो कुछ एक तो पारियाँ बढ़िया है, बाकियों में आप देखोगे तो ज़्यादा कुछ खास इन्होंने किया नहीं हुआ है। थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी टाइप ऑप्शन ही मैं रखूंगा शेडिन नेशन को, बहुत एक मश पिक यहाँ से नहीं रहने वाली है। उसके बाद में आलिया एलन है, ये हाँ डिफरेंशियल ज़रूर बनती है, बैटिंग प्लस बॉलिंग ये दोनों कर लेती है। छब्बीस रन एक विकेट, उससे पहले सत्ताईस रन जीरो, सोलह रन एक, चौदह रन दो, एक विकेट और यहाँ पर छः रन जीरो विकेट। तो ओवरऑल इनका जो रिसेंट फॉर्म है वो भी काफ़ी ठीक है। पिछला मैच भी इनका बढ़िया गया था जिसमें छब्बीस रन एक विकेट देखने को मिला। राइट आर्म मीडियम हालांकि ये बॉलिंग करती है। उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट बात की जाए शनेल हेनरी है, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, ना तो रन देखने को मिले ना विकेट देखने को मिले। बॉलिंग हालांकि ये भी मैं बोलूँगा कि वो तीन से चार ओवर वाली करती है, बट चांस थोड़े कम ही रहेंगे। देखो चार ओवर तक पहुंचने के, हो सकता है दो तीन ओवर पर ही रुक जाए। बाकी रनों के मामले में देखें ग्यारह तेरह सात तीन दो, और विकेट तो इनको पिछले पाँच छः मैचेस से मिला ही नहीं है। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ से एफी फ्लेचर है, काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव बॉलर एंड रिसेंट आप देखोगे तो बहुत बढ़िया देखने को मिलता है। दो विकेट भी पिछले मैच में निकाले, आज के लिए भी इंपॉर्टेंट बनने वाली है क्योंकि ये वो बॉलर है जो हेली मैथ्यूज के साथ साथ चार ओवर डाल जाती है। नेक्स्ट ज़्यादा जेम्स है, जीरो रन जीरो विकेट, उससे पहले भी इनका फॉर्म ज़्यादा बढ़िया आपको देखने को मिलता नहीं है, ना ही विकेट निकाले हुए हैं, सिर्फ दो मैच में विकेट है, किसी में बॉलिंग कराई है किसी में नहीं कराई है, तो I don't think उतनी ज़्यादा अपने लिए वो इंपॉर्टेंट लिस्ट में रखे। जीएल वगैरह में ट्राई करना तो कर सकते हो। उसके बाद में ऐसे शमीला कोनल है, राइट आर्म पेसर, एक विकेट इनकी तरफ से देखने को मिला, उससे पहले जीरो फिर एक फिर जीरो फिर एक है, और यहाँ से मतलब वही है मामला, एक एक विकेट तक ही रुक कर रह गया है शमीला कोनल का। और उसके बाद में यहाँ से रैम हेरिक है, ये भी काफ़ी बढ़िया स्पिनर है, पिछले तीन मैच में तो काफ़ी अच्छे विकेट है, उससे पहले विकेटलेस ज़रूर थी, बट फिलहाल के लिए अगर हम पिछले तीन की बात करें तो भाई पाँच विकेट निकाल रखे कुल मिला के, एंड डेफिनेटली आज के लिए भी इंपॉर्टेंट बनने वाली है। रैम हेरिक भी वो बॉलर है, हेली मैथ्यूज, फ्लेचर और राम हेरिक, ये तीन बॉलर ऐसे हैं जिनके मोस्टली चांसेस रहते हैं वो 90% से ऊपर ही चांस मान के चलो कि चार ओवर कराने के। बाकी किसी बॉलर का इधर से कोई भरोसा नहीं है, कोई एक भी करा सकता है, कोई दो भी करा सकता है, हो सकता है आप जिससे बॉलिंग एक्सपेक्ट कर रहे हो बाकी उसे कराए भी ना, ठीक है, वो चीज़ यहाँ से देखने को मिलती है। बाकी अगर हम बेंच की बात करें तो रशाडा विलियम्स है, फ्रेजर देखने को मिल जाते हैं, शबीका गजनबी यहाँ से एक डिसेंट प्लेयर है, रिसेंटली बॉलिंग तो कराई नहीं है बट बैटिंग में बीस पच्चीस रन जरूर बना सकते हैं अगर खेलती है तो। और उसके बाद में केट विलमेट है, ज़्यादा विकेट्स वगैरह तो विलमेट की तरफ से रहे नहीं है, पिछले पाँच छः मैचेस में सिर्फ एक ही विकेट इनके नाम है। तो ये है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से पूरी जो Playing11 और बेंच है। अब देखो ऐसा है, आपको मैं पहले एक डिस्क्लेमर दे दूँ यहाँ से, ठीक है, मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा कि भाई बॉलिंग कौन कर सकता है शुरुआत में, कौन नहीं कर सकता है पिछले मैच के बेसिस पर, क्योंकि आप एक बात ना हमेशा गांठ बांध लो इस मैच के लिए भी और आगे के मैचेस के लिए भी, आगे के जो वुमेन्स के मैचेस होते हैं, ठीक है, कि भाई एक दो टीम्स है जैसे इंग्लैंड हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, इंडिया हो गई एंड साउथ अफ्रीका हो गई, ये तीन चार टीम्स हैं जिनके ना ओपनिंग बॉलर कंफर्म होते हैं कि भाई यही बॉलिंग कराएंगे और यही बॉलर डेथ में कराएंगे, मिडिल ओवर में वो उनके भी चेंज हो जाते हैं। बट जो ये टीम्स है वेस्ट इंडीज़, बांग्लादेश, श्रीलंका, ठीक है, ऐसी जो टीम्स है ना, इनका मैं बोलूँगा मानकर चलो कि भाई ना जो शुरुआत में बॉलिंग कराते हैं ना उनका कन्फर्म है, ना डेथ में जो बॉलिंग कराते हैं उनका कन्फर्म है। सिचुएशन के हिसाब से हर चीज़ चेंज हो जाती है इनकी। आपने पिछले मैच में देखा श्रीलंका ने सिर्फ पाँच से छः ओवर के पाँच से छः बॉलर का यूज़ किया, हो सकता है इस मैच में उससे ज़्यादा कर दे। और वेस्ट इंडीज़ ने जो पिछले मैच में आठ बॉलर्स का यूज़ किया, हो सकता है इस मैच में पाँच से ही काम चला ले। दोनों चीज़ें हो सकती है, ठीक है। तो इनकी वुमेन्स मैच में इन टीम्स की बॉलिंग पर आप बिल्कुल भी भरोसा नहीं कर सकते कब क्या चेंजेस ये कर दे। बट हाँ, कुछ मेन बॉलर ज़रूर मैं बोलूँगा मानकर चल सकते हैं, जैसे हेली मैथ्यूज़ है, रैम हेरेक है, उसके बाद में एफी फ्लेचर है, आलिया एलन का भी वो थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी रहता, बट मोस्टली चांसेस इनके रहते कि दो से तीन ओवर करा दे। तो ये कुछ बॉलर्स है जो डाल सकती है, ठीक है, मतलब कि पूरे ओवर या फिर मैं बोल सकता हूँ तीन से चार ओवर आपको देखने को मिल सकते हैं। बाकी कॉनल भी राइट आर्म पेसर है तो ये भी नई बॉल के साथ में डाल देती है। अब इनके साथ में कौन बॉलिंग कर जाए कोई भरोसा नहीं है, मैथ्यूज भी कर सकती है, शिनल हेनरी वापस कर सकती है बॉलिंग, ठीक है। बाकी और मैं दिखा देता हूँ, यहाँ से पहला और पांचवा ओवर पिछले मैच में शिनल हेनरी ने डाला था, दूसरा और फिर सीधा सत्रहवां ओवर मिला था यहाँ से शमीला कोनल को। बाकी आज के लिए भी शमीला कोनल यहाँ से आपको डेथ में डालते हुए जरूर चांसेस है दिख जाएंगी। हेली मैथ्यूज भी पिछले मैच में तो चलो पंद्रह ओवर तक कहानी खत्म हो गई थी इनकी, बट मोस्ट प्रोबेबली अगर ये पहले बॉलिंग करती है तो चांस है भाई कि आपको डेथ में भी मतलब एक ना एक ओवर इनके तरफ से आता हुआ दिख जाएगा, और सत्रहवां या अठारहवां ओवर। उसके अलावा यहाँ से रैम एरेक ने चार ओवर डाले, चौथा, नौवां, ग्यारहवां और तेरहवां ओवर। उसके बाद में कियाना जोसेफ आप देखो सिर्फ एक ही ओवर कराया था, सिक्स्थ ओवर। एफी फ्लेचर की बात करें आठवां, दसवां, सोलहवां, अठारहवां, ये मोस्टली मिड ओवर्स में आपको इनकी तरफ से बॉलिंग देखने को मिल सकती है, सात से पंद्रह के बीच में। एलन और ज़्यादा जेम्स की तरफ से, एलन की तरफ से बारहवां और चौदहवां ओवर था और दसवां ओवर यहाँ से डाला था ज़्यादा जेम्स ने, सॉरी उन्नीसवां ओवर डाला था, दसवां नहीं, दसवां ओवर तो यहाँ से किसका, एफी फ्लेचर का था। रैम ज़्यादा जेम्स ने तब बॉलिंग कराई जब मैच ऑलमोस्ट खत्म हो चुका था, क्योंकि उन्नीसवें ओवर में श्रीलंकन टीम जीत गई थी चेस करते वक्त। तो ये है भाई देखो इनके ओवर्स की जो बॉलिंग वगैरह रहती है, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, हालांकि ये आपको किसी भी स्कोरिंग ऐप में मिल जाएगा, बट वहाँ कहाँ एक एक ओवर देखते घूमोगे, तो कलेक्टिवली आप यहाँ पर देख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ से श्रीलंकन टीम की, तो विश्मी गुणारत्ने लास्ट मैच भी आपको बताया था काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थर्टी फाइव इन्होंने बताए, थर्टी फाइव इन्होंने बनाए एंड जो फॉर्म है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट पिक तो है आज के लिए भी। उसके बाद में चमारी अटापटू, रन इन्होंने बनाए नहीं क्योंकि इनका जो एवरेज है वो दस से भी नीचे है अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़, तो रन तो इनकी तरफ से चांस कम ही रहेंगे आज के लिए भी, बट हाँ भाई बॉलिंग से कमाल करती है, तो बॉलिंग से डेफिनेटली विकेट आज के लिए भी निकालने के चांसेस है। रिसेंट फॉर्म भी इनका जो बॉलिंग से रहा है ना वो बढ़िया देखने को मिला, मतलब ऑलमोस्ट हर मैच में विकेट है, इस वाले में नहीं थे तो एक सौ दो रन चढ़ दिए थे, तो यहाँ से आज के लिए भी चांसेस रहेंगे विकेट निकालने के। तो चमारी अटापटू एक वो हेली मैथ्यूज के साथ में सीवीसी कॉम्बिनेशन के लिए बन जाती है। हर्षिता शमारा विक्रमा या हर्षिता मदावी, कुछ भी आपको फैंटेसी ऐप्स में देखने को मिल सकता है, दोनों एक ही नाम है।
रन इन्होंने बना दिए थे, हालांकि बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट ये खिलाड़ी रहती नहीं है, क्योंकि एक बार अगर इन्होंने स्कोर किया ना, अगले मैचेस इनके ऐसे रहते हैं जैसे कि 54 बनाया 14 और 7, 23 24 बनाए अगले में 8, फिर 44 बनाए 0 1, अब 35 बनाए। बहुत ज़्यादा उम्मीद है तो वैसे मैं नहीं कर रहा हूँ, बट ठीक है फिलहाल के लिए फॉर्म में तो एक ऑप्शन आपके पास में ज़रूर है। नीलाक्षी डी सिल्वा, या फिर यहाँ से या तो नीलाक्षी डी सिल्वा को ले सकते हो जिन्होंने पिछले मैच में बॉलिंग वगैरह तो कराई नहीं, 17 रन बनाए थे, उससे पहले 63, उससे पहले 26, 29, 21 के कुछ पारी है, बाकियों में सिंगल डिजिट स्कोर है। तो या तो आप यहाँ से समारा विक्रमा को ले सकते हो, मतलब हर्षिता मदाविया जो भी समझो आप, ठीक है, और या फिर आप यहाँ से नीलाक्षी डी सिल्वा के साथ में जा सकते हो बैटिंग सेक्शन में। उसके बाद में कविशा दिलहारी है जो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर रही है। फिलहाल के लिए जो रिसेंट फॉर्म है वो भी काफ़ी ठीक ठाक रहा है, पिछले मैच में उतना चली नहीं, 2 रन 0 विकेट थे, बट हाँ डेफिनेटली एक डिफरेंशियल पिक आपके पास में ज़रूर हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा कॉमन खिलाड़ी नहीं है तो एक एज आपके लिए डिफरेंशियल ऑप्शन ही है। हसीनी परेरा 20 रन बनाए थे, उससे पहले जो फॉर्म है वो कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर नीचे टाइप देखने को मिला है, 1 रन और 0 भी है, बाकी 43, 15, 30, 29 एंड 27 भी देखने को मिला है। मिडल ऑर्डर में आके थोड़ा स्लो बैटिंग करती है, बट हाँ रन ज़रूर आपको बना के दे सकती है। नेक्स्ट उसके बाद में क्वेश्चन ही नुथनयांगन, क्या है इसका नाम, नत्यांगना आपको देखने को मिल जाएगी। विकेट कीपर में है अब दो ऑप्शन है, शमीला कैम्पबेल, सॉरी यस कैम्पबेल, या फिर आप यहाँ से नत्यांगना, दो में से किसी एक को ले सकते हो। कैम्पबेल का फ़ायदा ये उनकी बैटिंग ऊपर आती है, वो बहुत ईजिली विकेट नहीं गंवाती है, और यहाँ से नत्यांगना है जो बैटिंग बड़ी नीचे करती है, ठीक है। 7 14 5 1 0 8 आपको इनका जो फॉर्म देखने को मिल जाता है। ज़्यादा रन इन्होंने नहीं बनाए हुए। अमा कंचना लास्ट मैच 1 विकेट था, उससे पहले ये हाँ, जो खिलाड़ी है लगातार लाइन से विकेट लेस था, इनका खाता बड़ा टाइम में खुला है। Right arm medium bowler Kawsha Kavindi 0 wicket है, उससे पहले भी आपको या तो विकेट लेस या फिर वही एक एक विकेट ही देखने को मिला है। उसके बाद में इनोशी प्रियदर्शनी है, इनोशी फर्नांडो, अब इनके भी दो नाम है, कुछ भी आपको देखने को मिल सकता है। लास्ट मैच जिन्होंने देखी होगी उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं देखी उनको बता देता हूँ। इनोशी प्रियदर्शनी या इनोशी फर्नांडो एक ही खिलाड़ी है, जैसे हर्षिता समारा विक्रमा और हर्षिता मदावी एक ही खिलाड़ी है, बस अलग अलग नाम है। आ, किसी फैंटेसी ऐप्स में समारा विक्रमा देखने को मिलता है, किसी में मदावी देखने को मिलता है। ऐसे ही इनका आ, किसी फैंटेसी ऐप्स में प्रियदर्शनी डाला हुआ होता है, किसी में इनोशी फर्नांडो लिखा हुआ होता है, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। आ, बाकी 3 विकेट इन्होंने निकाले, काफ़ी अच्छी बॉलर है। रिसेंटली अगर आप देखोगे तो भाई 3-3 विकेट इनके तरफ से रहे हैं। 2 मैचेस ऐसे हैं जिसमें ये विकेटलेस है, बट ओवरऑल फॉर्म काफ़ी बढ़िया है, बॉलर भी अच्छी है, स्पिनर है, तो सारे फायदे जाते हैं पिक करने के लिए। और उसके बाद में Sugandika Kumari, slow left arm orthodox, recently form तो इनका भी अच्छा रहा है, बट पिछले मैच में विकेटलेस थी। बैक करना चाहो तो इनको भाई बिल्कुल आज के लिए भी कर सकते हो, मतलब वापस भरोसा दिखाना चाहो तो ले सकते हो आज के लिए भी। तो ये तो है श्रीलंका की तरफ से Playing 11। इनके बेंच की बात की जाए तो राणा सिंह काफ़ी बढ़िया बॉलर इनके पास वो बेंच पर है, हो सकता है इस मैच में किसी की जगह पर ले भी आए टीम में। बाकी रश्मिका सेवंडी, उसके बाद में सचिन निशान साला है जिन्होंने लास्ट ओडीआई मैच जो खेला आ, मतलब रिसेंट में, उसमें 5 विकेट निकाले थे अगेंस्ट वेस्ट इंडीज़। बाकी इमेशा दुलानी और यहाँ से शशिनी गिमानी देखने को मिल जाती है।
ओवर्स की बात की जाए तो देखो ऐसा है कि भाई भरोसा इधर से मत करना ओवर्स का कि कौन कब डाल सकता है। आ, पिछले मैच के मैं आपको ज़रूर बता दूँ, चमारी अटापटू नई बॉल के साथ में आज भी डाल सकते हैं, इनका मैं कहीं ना कहीं भरोसा कर सकता हूँ क्योंकि चमारी अटापटू ज़्यादातर क्या है नई बॉल के साथ में डालती है, उसके बाद में एक ओवर फिर मिड में आता है, फिर ये डेथ में डालती है। क्योंकि आप देखो पहले ओवर से शुरुआत की थी, पहला भी इन्होंने ही डाला, बीसवां भी इन्होंने डाला था, बीच के फिर सातवां और पंद्रहवां ओवर, तो कितना बड़ा बड़ा गैप है इनके स्पेल में, तो यहाँ से वो चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना। बट हाँ तीन से चार ओवर अटापटू के आएंगे, ये चीज़ काफ़ी हद तक कंफर्म है। आ, उसके बाद में काव्या काविंडी है, दो ओवर डालते हैं, दूसरा ओवर छठा। उसके बाद में सुगंधिका कुमारी, इनकी तरफ से भी चार ओवर थे, तीसरा, पांचवा, ग्यारहवा और सत्रहवा ओवर। उसके बाद में प्रियदर्शनी, चौथा, नौवां, तेरहवा और यहाँ से अट्ठारहवा ओवर था। एंड नेक्स्ट उसके बाद में कविशा दिलारी, अमा कंचना, मोस्ट प्रॉब्ली इनकी तरफ से भाई आपको हो सकता है मिड ओवर ही देखने को मिले। हालांकि लास्ट मैच में उन्नीस ओवर सोलह ओवर भी इनके खाते में गया था। एंड अगर आप देखो लास्ट के जो चार ओवर होते हैं ना वो अलग अलग बॉलर ने डाले, सोलहवां, सत्रहवां, अठारहवां और उन्नीसवां, एंड यहाँ से फिर बीसवां, पांच डेथ बॉलर यूज हुई थी सोचो। तो बहुत ज़्यादा भाई किसी एक बॉलर पर आप डिपेंड नहीं रह सकते कि ये बॉलर डेथ में डालेंगी तो विकेट निकालने के चांस है, ठीक है। अलग अलग बॉलर से देखो पिछले मैच में भी एक एक ओवर कराया गया था। बाकी next head to head matches इस ग्राउंड पर वैसे एक मैच खेल चुकी है दोनों टीम्स, क्योंकि वुमेन टी ट्वेंटी हुए नहीं है, एक ही मैच हुआ है जो कि श्रीलंका ने जीता है, वेस्ट इंडीज़ ने हारा है। सीधे हेड टू हेड के ऊपर बात करें, वन साइडेड वेस्ट इंडीज़ के फेवर में है सारी चीज़ें। चौबीस में से अट्ठारह वेस्ट इंडीज़, पाँच जीत रखे हैं श्रीलंका ने, एक मैच इनका टाई रहा है, सॉरी नो रिजल्ट रहा है, टाई नहीं रहा है। रनों की बात करें, स्टेफनी टेलर 42 का एवरेज है, 21 मैच में 758 इनके नाम रन है, 42 का एवरेज। चमारी अटापटू 18 मैच में सिर्फ और सिर्फ 250 रन है भाई, 13.88 का है इनका एवरेज। हेली मैथ्यूज सात मैच में 202, 33 के एवरेज के साथ में। और कैंपबेल भी ऐसी खिलाड़ी है जिन्होंने रन बिल्कुल नहीं बनाए, जिनका एवरेज 10 से भी नीचे है। तो भाई यहाँ से दो ऐसे खिलाड़ी जिनका एवरेज बहुत ही ज़्यादा खराब है और दो ऐसे जिनका ठीक ठाक देखने को मिल जाता है, 33 का मैथ्यूज का और स्टेफनी टेलर 42। विकेट्स के मामले में बात करें तो भी टेलर सबसे ऊपर है, बट फिलहाल के लिए बॉलिंग कर नहीं रहे हैं तो उसका कोई फायदा बनता नहीं है देखने का। हेली मैथ्यूज ने सात मैच में सोलह विकेट निकाल रखे हैं, एफी फ्लेचर के नाम आठ मैच में दस विकेट्स है, कैंपबेल आठ मैच में सात विकेट, उसके बाद में अटापटू है सात मैच में छह विकेट के साथ में, राणा सिंह ने चार मैच में चार और अमा कंचना ने भी चार मैच में चार विकेट निकाले हुए हैं, ठीक है। बाकी बात करें अगर हम अपने टीम की, तो टीम में मैंने किसको रखा हुआ है, टीम में वही है, विकेट कीपर में कैंपबेल है मेरे पास में, हर्षिता मदावी, जैसे देखो ये इन्होंने मदावी मेंशन किया हुआ है, वही है हर्षिता समारा विक्रमा। उसके बाद में टेलर है, विश्मी गुनारत्ने देखने को मिल जाती है। ऑलराउंडर सेक्शन में Kavisha Dilhari, Qiana Joseph, Hayley Matthews, Chamari Athapaththu, Afy Fletcher और आलिया एलन है। एंड then यहाँ से इनोशी फर्नांडो को पिक किया हुआ है। तो ये जाती है भाई टीम, कैप्टन किया मैंने मैथ्यूज को, वाइस कैप्टन किया मैंने यहाँ से चमारी अटापटू को, तो फिलहाल के लिए। एंड कैप्टन वाइस कैप्टन अगर थोड़ा रिस्क लेना है या ग्रैंड लीग में जाना है तो स्टेफनी टेलर वगैरह को आप डेफिनेटली भाई ट्राई कर सकते हो यहाँ से सीवीसी के लिए, क्योंकि उनका बैटिंग से रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है। और अगर इनकेस अगर ये बॉलिंग करा के एक दो विकेट ले गई तो फिर वो बहुत ही बढ़िया चीज़ हो जाएगी और एक बहुत ज़्यादा अलग हटके आप रहोगे इवन ग्रैंड लीग टीम में, तो ट्राई कर लेना ग्रैंड लीग की टीम्स में।
अगर आप खेल रहे हो तो। तो ये जाती फिलहाल के लिए टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाक से कर लो, एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्दी।